दोस्तों, जब भी कोई नॉर्मल गाड़ी तेज़ रफ्तार से किसी मजबूत चीज़ से टकराती है तो उस गाड़ी के फ्रंट के दो टुकड़े हो जाते हैं या फिर पैसेंजर को बहुत ज़्यादा चोट आती है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हमारे देश की जानी मानी कंपनी टाटा मोटर्स ने, जिसने अभी हाल ही में लॉन्च किया था tata Punch, इस गाड़ी के साथ अलग ही केस होता है। दोस्तों, अभी जो आप केस देख रहे हैं ये आसाम का है, जहां पर tata Punch करीबन 80 टू 90 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से जाकर सामने खड़ी एक सीमेंट की पोल, सीमेंट की पोल से टकराती है और होता क्या है, वो पोल दो टुकड़ों में टूट जाता है और गाड़ी के फ्रंट में बहुत भयंकर इम्पैक्ट आया और पीछे की तरफ भी इसका इम्पैक्ट देखने को मिला। लेकिन एक अच्छी बात बताऊं, गाड़ी के एयरबैग्स खुले और इस गाड़ी के अंदर जो पैसेंजर्स थे वो बिल्कुल सुरक्षित थे। गाड़ी का फ्रंट दोस्तों जिस प्रकार से इम्पैक्ट हुआ है, इतने में तो गाड़ी का इंजन तक दिख जाता है, लेकिन यहाँ पे बोनट तक नहीं खुला। आप समझ सकते हैं किस लेवल की बिल्ड क्वालिटी है भाई, बोनट तक नहीं खुला। और इवन अगर आप इसके शीशे तक देखोगे ना तो शीशे लगता है ऐसा कि टिल्ट हो गया, लेकिन बहुत अच्छी बात है इसका शीशा झरा नहीं। अधिकतर गाड़ी के इतने भयंकर इम्पैक्ट पर जो शीशे होते हैं वो टूट के कैबिन के अंदर गिर जाते हैं, लेकिन इस गाड़ी के जो शीशा है दोस्तों वो टंगा हुआ है, ये निकला तक नहीं। और इस गाड़ी से आप इस गाड़ी के बिल्ड क्वालिटी का अंदाज़ा लगा सकते हैं। यार सचमुच पाँच छः लाख रुपए की गाड़ी में फाइव स्टार की सेफ्टी बहुत ज़बरदस्त है। कुछ लोग दोस्तों अक्सर कहा करते हैं ना कि ग्लोबल एनकैप का सेफ्टी रेटिंग अच्छा नहीं होता, यूरोप एनकैप का अच्छा होता है, तो भाई दोनों के मार्क्स जो होते हैं वो बराबर के होते हैं। और यहाँ पे साबित हो जाता है कि यार अगर आपको अपने परिवार से प्यार है ना तो पाँच छः लाख रुपए के अंदर यही गाड़ी उठाना, क्योंकि यार इतनी सुरक्षा गाड़ी दे रही है, ऐसी सुरक्षा तो आपको यार करीबन चालीस पैंतालीस लाख लगाने में मिलती है। उस लेवल की सेफ्टी अगर आपको मिलती है तो यार क्या हर्ज है। ओवरऑल tata Punch के इस एक्सीडेंट के बारे में आपका क्या राय है comment बॉक्स में आप ज़रूर बताएं मुझे। तब तक के लिए रखिए खूब देर से ख्याल। Thanks for watching this video. Subscribe auto compare.